जीते ही कहता है कि मैं नहाने जा रहा हूँ, इसलिए मेरे साथ आओ। मियुम कहता है, नहीं, मैं नहीं आ सकता। जीते ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है कि मियुम उसे मना कर रहा है। वहाँ खड़ी लेडी भी अफसोस करती है कि ओ my goodness, बंदे में गट्स तो है। जीते कहता है, तुमने अभी भी क्या कहा? क्या तुमने मुझे नो कहा? मियुम कहते हैं, नहीं, मैं ऐसा नहीं कहना चाहता था। लेडी कहती है, हे जीते, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? कितना भोला लड़का है ये, और वैसे भी एक एडल्ट इंसान के साथ कौन आखिर नहाना चाहेगा? मियुम कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जीते मियुम को घूरता है। मियुम कहता है, I swear, मेरा कहने का वो मतलब नहीं था। जीते मियुम को अपनी ओर पुल करता है। इस क्लोजनेस से मियुम स्टम्बल हो जाता है। जीते लेडी को कहता है कि निकलो यहाँ से। लेडी कहती है, वैसे भी मैं यहाँ से जा रही थी कमीने, चलो चलते हैं मिस यून। जीते अब भी मियुम को हक किया होता है। मियुम कहता है, मैंने अभी जो भी कहा था वो मेरा मतलब नहीं था, ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। जीते मियुम के नेक पर किस करता है। मियुम उससे कहता है कि वो ये क्या कर रहा है, तुमने तो कहा था कि तुम नहाने जा रहे हो, इसलिए मुझे यहाँ से जाने दो। जीते मियुम की गर्दन पर बाइट कर देता है और कहता है कि तुमने ना क्यों कहा। अब मामला काफ़ी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। तुम्हें मुझ में से इंफॉर्मेशन चाहिए ना, तो थोड़ा करीब आओ। पर एक तुम हो कि जो मुझे पुश कर रहे हो। क्या तुम हार्ड टू गेट प्ले कर रहे हो? इस कॉन्फेशन को सुनकर मियुम शॉक्ड रह जाता है। वह कहता है कि ये सब तुम्हें कैसे पता? जीते ही कहता है, तुम्हें पता है कि तुम्हें यहाँ किसने भेजा है? बेक जियान ने, और मेरा नाम है बेक जीते, यानी कि वह मेरा बड़ा भाई है। मियुम कहता है ऐसा हो ही नहीं सकता। मियुम कहता है, ओह तो तुम मुझसे बदला लेना चाहते होगे अब, ताकि तुम उस इंसान को बर्बाद कर सको जो तुम पर नजर रखने आया हुआ है। कोई और तुम्हारे नहाने में मदद नहीं करता, इसलिए तुमने मुझे बुलाया। मुझे ये भी पता चल गया है कि तुम्हें कोई भी नहीं नहलाता है। जब तुम्हें पता लग गया तो तुमने मुझे घर से बाहर क्यों नहीं निकाला? जीते ही उसका मुंह क्लोज करके कहता है कि तुम बातें करने में बहुत अच्छे हो, पर तुम्हें कभी कभार चुप भी रहना चाहिए। जीते ही उसे कॉलर से ग्रैब करता है। मियुम कहता है कि ये तुम क्या कर रहे हो, मुझे यहाँ से जाने दो। जीते ही उसे बिस्तर की ओर पुश करता है और कहता है कि तुम्हें पता लगाना है ना कि मैंने तुम्हें बाहर क्यों नहीं निकाला, क्योंकि उस घर में हर बंदा तुम्हारे जैसा ही है। वो लोग यहाँ पर इसलिए खड़े हैं क्योंकि वो मुझे गिरते हुए देखना चाहते हैं, या फिर मैं कोई ऐसी हरकत करूं जिससे मैं लोगों की नज़रों में गिर जाऊं, इसलिए मेरे पास कोई भी रीज़न नहीं है तुम्हें यहाँ से बाहर निकालने का।
बल्कि मैं तो चाहता हूँ कि तुम यहाँ ज़्यादा देर रुको और मुझे यूज़ करते रहो, क्योंकि मैं भी तो तुम्हें यूज़ ही कर रहा हूँ। इसके बाद वह मियुंग को किस करता है। मियुंग उसके लिप्स को बाइट कर लेता है, जिससे उसके होठ ब्लीड करने लगते हैं। मियुंग कहता है कि तुम ऐसे कैसे बिहेव कर रहे हो जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं है। क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि मैं तुम्हारे सारे सीक्रेट उसे बता दूंगा? जीते कहता है डर किस बात का? मियुंग कहता है देखे जाने का डर। तुम उस जियान को क्यों अपॉर्चुनिटी दे रहे हो कि वो तुम्हें यूज़ करे? तुम मुझे घर से बाहर क्यों नहीं निकाल रहे? और अगर मैंने तुम्हारे बारे में उसे बता दिया तो? जीते ही कहता है ये मैटर नहीं करता, और तुम्हारे लिए तो बिल्कुल भी नहीं। मियुम कहता है आखिर ऐसा क्यों? जीते कहता है ओ तो तुम्हें सच में जानना है, कारण जो भी हो तुम रिग्रेट करोगे। मियुम कहता है तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? जब जीते मियुम को फोर्स करता है तो मियुम कहता है तुम ऐसा नहीं कर सकते। जीते कहता है क्यों नहीं, तुमने वैसे भी मुझे सब कुछ करते हुए देखा है। मियुम कहता है उस वक्त तुम्हारे साथ कोई और था। इसके बाद में वे दोनों साथ में कुछ इंटीमेट मोमेंट शेयर करते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं मियुम को जियान टेक्स्ट करता है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, मैं दोपहर तुम्हारे लिए कार भिजवा रहा हूँ। मियुम जियान की बताई हुई जगह पर जाता है। जियान का ड्राइवर उसे फॉलो करने को कहता है। ड्राइवर जियान से कहता है कि मैं उसे लेकर आ गया हूँ। जियान कहता है तुमने बहुत अच्छा काम किया। मियुम कुछ देर पहले के मेकआउट सेशन की वजह से ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। जियान कहता है तुम्हारी हालत कुछ ठीक नहीं लग रही, क्या तुम्हें डर है कि मैं तुम्हें कच्चा चबा जाऊंगा? मियुम कहता है ऐसा कुछ नहीं है। जियान कहता है तो क्या इस वजह से कि तुम जीते के साथ सो रहे थे? मियुम ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है कि उसे इन चीज़ों के बारे में कैसे पता है। जियान कहता है मैंने कहा था ना कि तुम उसे पसंद आओगे, मुझे उसका टेस्ट पता है, इसलिए करीब आओ। हे लड़की, क्या तुमने सुना नहीं? जियान उसे अपनी ओर पुल करता है और कहता है तो आजकल इसीलिए हमारी बातें नहीं हो रही क्योंकि तुम बहुत ही बिजी रहते हो, उसे सिड्यूस करने में बिजी रहते हो, और ये तुम्हारा नेक मार्क बता रहा है। तुम्हें क्या लगता है कि मैंने तुम्हें उस घर में इसलिए छोड़ा था ताकि तुम उसके साथ सो सको? मियुम कहता है मैं बेहतर करने की कोशिश करूंगा। जियान कहता है ऑफकोर्स तुम्हें करना भी चाहिए क्योंकि मैं तुम्हें थोड़ा सा मोटिवेशन देने जा रहा हूँ। सेक्रेटरी, फोटो लाओ। जियान मियुम को उसके फादर की तस्वीर दिखाता है जिसमें कि वो अस्पताल में लेटे हुए होते हैं। मियुम जियान से अपना हाथ छुड़ाता है और वहां से भागता है। सेक्रेटरी कहता है मैं उसे भी पकड़ के लाता हूँ। जियान कहता है कोई ज़रूरत नहीं है, उसे जाने दो, वह किसी को छोड़कर जाने वालों में से नहीं है। मियुम जब बाहर निकलता है तो उसे कुछ गुंडे जैसे लोग दिखाई देते हैं। वह इंसान चलते चलते मियुम से जानबूझकर टकरा जाता है। फिर वह मियुम को कोसता है कि ये तुमने क्या किया, क्या तुम ढंग से चल नहीं सकते, तुम्हारी वजह से मेरा कंधा डिसलोकेट हो गया है। हे लड़की, क्या तुम्हें सुनाई दे रहा है कि तुमने मेरा कंधा डिसलोकेट कर दिया है? चलो भुगतान करो।
ताकि मैं हॉस्पिटल जा सकूं, या फिर तुम चाहो तो और भी कोई प्लान बन सकते हैं हमारे, क्यों ना हम मोटेल चलें। मैं गे तो नहीं हूँ, पर तुम दिखने में इतने सुंदर हो कि मैं गे बन सकता हूँ। तभी वहाँ जीते और आता और कहता है कि मुझे तो तुम्हारा कंधा ठीक ही दिख रहा है। आदमी कहता है, हे तुम्हें दिख नहीं रहा कि मेरा कंधा डिसलोकेट हुआ पड़ा है? अपने बिजनेस पर ध्यान दो और यहाँ से चलते बनो। जीते कहता है, ओ ऐसी बात है क्या? क्या ये वाला कंधा डिसलोकेट हो रखा है? चलो मैं इसे तुम्हारे लिए सही कर देता हूँ। इसके बाद जीते उन गुंडों को पीटता है, लेकिन मियुम बैठा बैठा ये सोच रहा होता है कि मैं आखिर इन चीज़ों से क्यों गुजर रहा हूँ, ये सब कितना एग्जॉस्टिंग है। ऐसे पैरों के साथ मैं ज़्यादा दूर तक भाग भी नहीं सकता। एक बंदा जीते ही की ओर चाकू लेकर आगे बढ़ता है, पर मियुम उसे ग्रेप कर लेता है। वह आदमी मियुम पर वार कर देता है। जीते और उसका सेक्रेटरी मिलकर उन गुंडों को वहां से भगा देते हैं। जीते मियुम से कहता है कि तुम यहाँ कर क्या रहे हो? तुम रोते हो जब चीज़ें तुम्हारे कंट्रोल में नहीं होती और फिर उनसे बचने के लिए तुम भागने लगते हो। इस रेट पर तुम मुझे कैसे यूज़ करने जा रहे हो? मियुम कहता है मैं भाग नहीं रहा था, मैं उस जियान से मिला था। उसे सब कुछ पता है कि मैं कहाँ था और किसके साथ था। मुझे नहीं पता कि तुम्हें और उस आदमी को मुझसे क्या चाहिए। मैं बस अपने डेट को बचाना चाहता हूँ। मियुम पैसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन जीते उन पैसों को कुचल देता है। मियुम कहता है कि ये तुम क्या कर रहे हो? जीते कहता है अपने आप को देखो, तुम पैथेटिक हो। जीते मियुम को अपने कंधों पर उठाता है। मियुम उसे खुद को नीचे उतारने को कहता है। जीते मियुम को कार में गिरा देता है और कहता है कि मुझे बताने दो कि मुझे एग्जैक्टली क्या चाहिए तुमसे, क्योंकि तुम्हारी तो समझ में आने वाली है नहीं कि मुझे तुमसे तुम्हारा शरीर चाहिए। अब तुम क्या सोचते हो मियुम कि तुम्हें क्या करना है मुझसे अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो? मियुम कहता है ठीक है, फिर सौदा कर लेते हैं एक। मुझे अपने डेट को ढूंढने में मेरी मदद करो और उसके बदले मैं तुम्हें फेयर दूंगा। आज के लिए बस इतना ही। एपिसोड पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले एपिसोड तक के लिए देखते रहिए Nik Explained.